इस्रेल में बड़ा डर बैट गया है कि अगर इरान का बस चला तो वो इस युद्ध से कभी बाद नहीं निकल पाएगा इरान ने अब एक ऐसी बड़ी तैयारी कर ली है जिसके आगे इस्रेल और अमेरिका दोनों की फॉज बुरी तरह हार सकती है इस्रेल में इसे इरान का छुपा हुआ हमला कहा जा रहा है इरान का एलान इस्रेल का विनाश शुरू घाजा में भायंकर नरसंगार का बदला अब इरान लेगा इरान के सुप्रीम लीडर अलिखामनेई ने एलान कर दिया है कि भले ही हमास और इस्रेल के बीच सीज फायर हो गया हो लेकिन इरान घाजा में गिराए गए एक एक इस्रेली बम का खूनी बदलाज जरूर लेगा इरान ने यहां तक दमकी दी है कि वो इस्रेल और अमेरिका को किसी भी कीमत पर नहीं बक्षेगा और अब इस्रेल पर भीचान हमले शुरू हो चुके खाजा में एक एक बम का बदला लेगा इरान हम आपको आगे बताएंगे कि इरान इस्रेल पर किस तरह से घातक हमले शुरू कर रहा है और अभी इरान हेजबुला हूथी के लड़ाकों के साथ मिलकर इस्रेल पर किस तरह से हमले तेज कर रहा है लेकिन उससे पहले ये जान लीजे कि इस्रेली सीना ने सीज फायर के दौरान पिछले 48 घंटे में गाज़ा और वेस्ट बैंक में कितनी भीशवन तबाही मचाई है और हमास को कितना बड़ा नुकसान हुआ है इस्रेल सुरक्षाबलों यानि आईडियफ ने दावा किया है कि पिछले 24 घंटे में हमास के नौसेना बल के कमांडर को उसने मार डाला है कमांडर उमर अबुजला हमास की नौसेना बल में एक सीनियर कमांडर था कमांडर उमर अबूजला को इस्रेली सेना ने हवाई हमले में मारा है अब तर हमास के 70 से ज़्यादा कमांडर मारे जा चुके हैं कमांडर उमर अबूजला से पहले दक्षुनी खान जोनस बटालियन के कमांडर बिलाल अलकीदरा मारा गया था जबकि उससे पहले कमांडर अयमन नोफेल और मेजर जनरल जियाद मोहिसेन भी मारे जा चुके हैं जबकि हमास कमांडर मुराद अबू मुराद, अली कादिर और मुहम्मद कटमश को भी आईडिय अप मार चुकी है इस्रेल को नहीं बचा पाएगा सीज़ फायर अब सवाल उड़ता है कि आखिर इस्रेल के सामने ऐसी क्या मजबूरी होई कि उसे हमास के साथ चार दिन का सीज़ फायर करना पड़ा इरानी सेना के दावों के मुताबिक गाजा सिटी में इस्रेली सेना को भी बारी नुकसान हुआ है इरान का यहां तक दावा है कि भले इस्रेल अपने सतर सैनिकों के मरने का दावा करे लेकिन हकीकत में इस्रेल के दस से बीस गुना सैने गाजा सिटी में सीधी जंग में मारे जा चुके है इसलिए इरान के सुप्रीम लीडर अलीख खाम नहीं चार दिन के सीजफ़ार शुरू होने के साथ की ऐलाम कर दिया था कि घाजा में गिराए गए एक एक इस्रेली बम का बदला लिया जाएगा इसी को लेकर इरान की राजधानी तहरान में इरान, सैनिक और लड़ाकों ने जबरदस्त प्रदर्शन किया है जिसमें इस्रेल को नक्षे से मिटाने की कस्मे खाई गई है तहरान में हुए प्रदर्शन की तस्वीरों में साफ देखा जा सकता है कि जबर दस्त नारों के बीच एजरेल को मिताने की कस्मे खाय जा रही है दर नजात मर्दों फलिस्तीन इकदाम ताइन कनने या अन्जाम दहत बर नाउमिदी मिलत हा अज़ दोलत हा व बीताबी आना हा दर दिफाद फलिस्तीन अफजूदे मी शवद इरान का एलान इस्रेल का विनाश शुरूप पश्यमी मीडिया के मुताबिक नेतन्याहू के लाख चेतावनी देने के बावजूद इरान बंकरों में छेपे अपने घातक हत्यारों से इस्रेल पर बड़े हमले की तयारी कर चुका है एक अनुमान के मुताबिक इस्रेयल पर हम्पला करने के लिए इरान ने शाहिद सीरीज के आत्मगाती ड्रोन तयार कर चुका है इसके अलाबा मुहाजर 10 अराश टूर ड्रोन भी इरान के बेहत गातक अथियार हैं जो इस्रेयली शहरों को तबाह कर सकते हैं इस्राइरों के एक बार बरे हमीशे मेखाना हैं अभी वारी पर शेप्राटी कोशे परस अशनारता बरतारें हमास का साथ एरान और हजबुलाद जबरदस तरीके से दे रहे हैं इस्रेयल भी जानता है कि इरान के 5.75 लाक सैनिकों से जंग करना जरा भी आसान नहीं है इस्रेयल के पास सिर्फ 1.73 लाक सैनिक है इस्रेयल की 4.65 लाक के रेजर्व फोर्स को जोड़ कर भी इस्रेयल इरान के आसपास नहीं टिकता है अब ऐसे हलाग के बीच इसरेयल का ये कहना है कि वो पूरे मिडलीस्ट में कहीं भी, कभी भी बंबारी कर सकता है ये धावा, वाकई हैरान करने वाला है כך חן הקציר היקרה ששווה היום הביתה, לאחר שארגוני הטרור טענו, שהרגו אותה לפני מספר ימים לכן, יש להסתמך על דיווחים של גורמים רשמיים בלבד עזה, בשעות הבוקר, כוחות צהל נערכו בקווה ההפוגה בשטח רצועת עזה המפקדים, תודרחו וכינו את הכוחות להתנהלות במהלך ההפוגה बיטחון הלוחמים שלנו लेकिन ये भी सच है के घावा पट्टी को साट फीस्टी तक अजरेयल तबा कर चुका है अथर तेड महीने से जदा की जंग में लगभग 15,000 से जदा लोग घासा मेमारी जा चुके है लगभग 30,000 लोग अभी भी कब्रिस्टान बन चुके उत्तरी घाजा के इमारतों में दफन है लगभग 50 दिन की जंग में इस्रेली वायुसेना ने 35,000 से जदा बम उत्तरी घाजा, दक्षनी घाजा और वेस्ट बैंक पर बरसाए हैं सतर से जदा हमास के कमांडर मारे जा चुके हैं इस्रेली फोर्स ने हमास के इसलामिक जिहाद परिशत के मुक्षाले, कमांड सेंटर, सैन ने परिशर, दरजुनों लॉंचर पैर, एंटी टैंक पोस्ट और वाच टावर को मलवे में बदल दिया इस दोरान फिलिस्तीनी इसलामिक जिहाद आतनफ़ादी संगठन के सैन ने मुक्षाले को भी नश्ट कर दिया गया इसके अलाबा आईडियेफ ने हमास के कई बुनियादी धांचे को भी बरबाद कर दिया इधर हमास के टॉप कमांडर इसमाइल हानिया इरान के साथ मिलकर इस्रेल से लंबे युद्ध की जबरदस्त तयारी कर रहे है जरा इन तस्वीरों को देखिए हमास के नेता और टॉप कमांडर इसमाइल हानिया इरान के विदेश मंत्री होसैन अमीर अब्दुल्ला हियान के बीच एक जबर्दस्ट मीटिंग हो चुकी है तावा किया जा रहा है कि कतर के राजधानी दोहा में होई इस मीटिंग में एरान ने हमास के लीडर्शिप को साफ कर दिया है कि एरान इस्रेल के खिलाफ जन्ग में उतर चुका है अब एरान की बेतहाशा सैन्मिय ताकत हमास की ताकत बन गई है यानी घाजा में एज्राइल को सर्फ हमास से नहीं, बल्की ऐरान की सेना, लबनन की हजबॉला लडातो, और हमास की सुरंग जिहादियों से जगन करने पड़ेगी. गाजा में एक एक बम का बदला लेगा एरान, लेकिन वहीं दूसरी तरफ इस्रेली सेना के होसले साथवे आसमान पर पहुंच गए हैं। हेजबॉला के लिए चेताउनी की तड़ा देखा जा रहा है। है पुरी तरसे तיयारे हमास की मौजूदा सेन निक्षमता को देखें तो उसके पास ज्यादातर एरान के दिए हत्यार है। इसरेल पर मौजूदा हमले में फजर त्री और फजर फाइफ रॉकेट का इस्तिमाल किया जा रहा है। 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 है।